नमस्कार राजगढ़ वासियों, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप MHARO RAJGARH का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। राजगढ़ के लिए पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री का जो कार्यक्रम है वो फाइनल हो चुका है। हम इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल उस कार्यक्रम की देंगे। वैसे काफी लोगों को वो डिटेल पता भी चल गई होगी, लेकिन इस कथा के ये जो कथा होने वाली है इसके बारे में हम और कुछ भी जानकारियां आपको इस खास वीडियो में देने वाले हैं। पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री का आगमन 25 जून से लेकर 29 जून तक राजगढ़ में रहेगा, यानी कि 5 दिवसीय दौरा जो है बागेश्वर धाम के पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री राजगढ़ जिले में करने वाले हैं। पहले जो स्टेटस पर लोग डाल रहे थे वो गलत तारीख डाल रहे थे, 25 जून से 1 जुलाई तक का दौरा वो बता रहे थे, लेकिन मैंने एक वीडियो में बताया भी और उसका खंडन भी किया कि अभी जब तक वेरीफाइड जानकारी नहीं आती है आप लोगों को शेयर नहीं करना चाहिए। काफ़ी सारे लोगों ने उस बात को मान के स्टेटस भी हटाया, हालांकि मैंने गलती से उसमें जून जुलाई को आगे पीछे कर दिया था, उसके लिए मैं क्षमा भी चाहता हूं। अब ये कार्यक्रम कहां पर होगा, सबसे मुख्य सवाल तो यही है कि बागेश्वर धाम वाले पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री की कथा जो है वो कहां पर होने वाली है। तो ये खिलचीपुर के स्टेडियम ग्राउंड में ये कथा होगी। स्टेडियम ग्राउंड इसके लिए फाइनल किया गया है और एक दिवसीय कथा राजगढ़ के मेन शहर में भी पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री करने वाले हैं। इस कथा को कौन करवा रहा है, सबसे बड़ा सवाल ये भी है। काफी सारे लोगों की जुबान पर वो नाम है। राजगढ़ के क्षेत्रीय लोग उनका नाम बड़े अदब से लेते हैं। उनका नाम है अंशुल हरिचरण तिवारी जी और वो राजगढ़ की धरती पर पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री को लेकर आ रहे हैं। इसके लिए हम उनका तहे दिल से शुक्रिया भी करते हैं, तहे दिल से उनको धन्यवाद भी देते हैं। और आने वाले समय में हो सकता है कि उनका इंटरव्यू भी हम करें। मेरी अंशुल भैया से बात भी हुई है इस मामले में, उन्होंने कहा है कि बिल्कुल हम साक्षात्कार करेंगे और इसमें कार्यक्रम की डिटेल क्या-क्या होगी और भी गहराई में हम जो है उनसे सवाल जवाब करके और भी जो डिटेल सामने निकलेगी वो राजगढ़ की जनता के सामने हम रखने की कोशिश करेंगे। और मुझे लगता है कि वो साधारण व्यक्ति है एकदम, तो इंटरव्यू देने में कोई परेशानी उनको होगी नहीं। तो ये जो यजमान है उनका नाम था अंशुल हरिचरण तिवारी जी। इनका, इनके जो पिताजी है वो राजगढ़ विधानसभा से विधायक भी रह चुके हैं, पूर्व विधायक, और बीजेपी की तरफ से हैं। तो खैर इसमें कोई राजनीति वाली बात नहीं है, लेकिन वो जो है उन्होंने न्योता दिया था बागेश्वर सरकार के पीठाधीश्वर पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री को राजगढ़ में आने का उन्होंने ही न्योता दिया था। तो पूरे राजगढ़ वासियों से निवेदन है कि भैया उनका भी दिल से धन्यवाद कीजिए, क्योंकि एक राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय कथावाचक हमारे राजगढ़ की धरती पर आ रहा है, तो निश्चित तौर पर राजगढ़ का नाम पूरे देश में अदब से लिया जाएगा। राजगढ़ की जो भूमि है उसका नाम अलग-अलग जिलों में पहुंचेगा, अलग-अलग स्थानों पर पहुंचेगा, उसमें एक बड़ा योगदान इनका रहा है। बाकी मैंने बोला है कि इनकी जो कथा है वो खिलचीपुर के स्टेडियम ग्राउंड में होने वाली है। जो जनसंख्या का अनुमान है वो कम से कम पाँच से छः लो, छः लाख लोगों का अनुमान है कि पाँच से छः लाख लोग राजगढ़ जिले की धरती पर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की कथा को सुनने आ सकते हैं। ये एक बड़ा अनुमान जो है वो लगाया जा रहा है। अब प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद है। आज एसपी महोदय और कलेक्टर महोदय ने अंशुल तिवारी जी के साथ जो है कथा के स्थान का दौरा भी किया था। तो ये तमाम सारी तैयारियां राजगढ़ जिले में शुरू हो रही है। हम भी बहुत जल्द ग्राउंड लेवल पर जाकर व्यवस्था को दिखाएंगे कि किस तरह की व्यवस्था वहां पर होगी। हालांकि अभी तैयारियां शुरू हुई है, आज घोषणा हुई है, आज डिसाइड हुई है जगह, तारीख डिसाइड हुई है आज 25 जून से लेकर 29 जून तक, <clears throat> यानी कि 5 दिन तक पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री रहेंगे। उसमें से एक दिन ऐसा भी रहेगा जिसमें राजगढ़ के लोकल, राजगढ़ जो शहर है उसमें भी कथा, एक दिन पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की कथा वहाँ पर भी रहेगी। वो व्यवस्था मुझे देखना पड़ेगी, आपको भी दिखाना पड़ेगी कि भैया वो क्या व्यवस्था रहती है। बाकी इतनी सी अपडेट थी, बाकी और डिटेल में हम जानेंगे, जो कथा के आयोजक हैं उनसे भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे और हो सकता है कि इंटरव्यू उनका लें हम, और बिल्कुल लेना भी चाहिए, राजगढ़ के लोग इंतजार भी करेंगे उस इंटरव्यू का। तो बिल्कुल मैं अंशुल जी का इंटरव्यू लूँगा और उनसे कथा के बारे में और गहराई गहराई से जानने की कोशिश करूँगा। फिलहाल तैयारियां चालू हो चुकी है। कामखेड़ा के दरबार में सबसे पहले कामखेड़ा के सरकार को निमंत्रण दिया जाएगा इस कथा को लेकर, उनको बुलाया जाएगा राजगढ़ जिले में। हम सभी जानते हैं कामखेड़ा बालाजी हमारे आराध्य हैं और राजगढ़ जिले के काफ़ी सारे लोग, बल्कि पूरा का पूरा राजगढ़ उनके चरणों में नमन करने एक ना एक बार तो जरूर गया होगा। तो <clears throat> यहीं से सोच लीजिए, तो कथा की तैयारियां जोरों पर है और राजगढ़ जिले में पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री आ रहे हैं, 5 दिवसीय दौरा है और राजगढ़ की धरती पर वो आ रहे हैं, इसलिए उनका स्वागत है, अभिनंदन है। और आने वाले समय में हम समझेंगे कि इस कथा को कैसे कवर किया जाए और पूरी कोशिश करेंगे राजगढ़ जिले को पल पल की अपडेट देने के लिए। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद, आपका सहयोग हमेशा ऐसे बना रहे, आपका प्यार हमेशा ऐसे बना रहे। इस वेरीफाइड जानकारी को जन जन तक आप जरूर पहुंचाइएगा।